Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि ईशान ने सभी को थैंक्स बोलने के लिए लेकर गया उसे Dinner Date पर। तो वहीं Dinner Date पर आए ईशान और सभी एक दूसरे के करीब। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां फाइनली अनवी और शिखा के समझाने पर सभी रेडी हो जाती है ईशान के साथ Dinner Date पर जाने के लिए। तो वहीं सभी और ईशान दोनों रेडी होके रेस्टोरेंट पहुंच जाएंगे, जहां रीवा भी अपने पेरेंट्स के साथ उसी रेस्टोरेंट में आ जाएगी। तो वहीं ईशान की नज़र रीवा पर नहीं पड़ती है, लेकिन रीवा सभी और ईशान को रोमांटिक डेट पर देख लेती है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे जहां रीवा ईशान को कॉल करेगी ये चेक करने के लिए कि ईशान उसे सच्चाई बताता है कि नहीं। तो वहीं ईशान अपना फ़ोन देखता है जिसमें रीवा की कॉल आ रही होती है, जहां ईशान रीवा की कॉल रिसीव करने के लिए साइड में चला जाता है क्योंकि म्यूज़िक की आवाज़ काफ़ी तेज़ आ रही होती है। तो वहीं रीवा से बात करते करते ईशान की नज़र जाने वाली है सभी के ब्लाउज़ की डोरियों पर जो कि खुल चुकी हैं, जहां ईशान रीवा की कॉल कट कर देगा और सभी के पास आके ये कहते हुए नज़र आने वाला है कि सभी एक मिनट के लिए तुम मेरे साथ चलो। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सभी ईशान की बातें सुन के शॉक्ड हो जाएगी और कहेगी कि ये क्या बात हुई ईशान सर, आप मुझे खाना खिलाने के लिए बाहर लाए थे ना, और अब खाना भी नहीं खाने दे रहे हैं। ये तो मुझे पता है कि आप किसी न किसी बात से चिढ़ के बैठे हो, क्योंकि आप तो हो ही चिड़किया सर, और मुझे समझ आ गया है कि आप मुझे साइड में ले जाकर डांटना चाहते हैं। तो वहीं ईशान सभी का हाथ पकड़ेगा और उसे साइड में ले जाएगा, जहां ईशान सभी को अपने करीब खींचेगा और अपने, और अपने हाथों से सभी की डोरियां बांधेगा और ईशान के टच से सभी के दिल में फीलिंग्स जगने वाली हैं और वो दोनों एक दूसरे की आंखों में डूब जाएंगे। तो वहीं दोस्तों इसी दौरान वो दोनों आ जाएंगे एक दूसरे के करीब और रीवा उन्हें देखकर होने वाली है काफ़ी ज़्यादा अपसेट। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।